नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए बेहद ही खूबसूरत और आकर्षक इंडोर प्लांट लेकर। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये पाम प्लांट है दोस्तों।
पाम की और भी बहुत सारी वैरायटी होती है दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इधर चाइनीज़ पाम है, लेडी पाम है, बैम्बू पाम है, जो कि बैम्बू की तरह ही इसका स्टेम दिखता है। इधर मेरा छोटा सा वैरायटी एरिका पाम का है, जो कि बुशी होता जाता है और इसकी हाइट ज़्यादा लंबा नहीं होता। आप अपनी पसंद से कोई भी पाम ग्रो कर सकते हैं। यह इंडोर बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। आज मैं इस वीडियो में बात करूँगी दोस्तों कि बारिश के बाद और ठंडी आने से पहले आप अपने एरिका पाम को किस तरह का रख रखाव रखें, ख्याल करें, किस तरह और कौन-कौन सी fertilizer इसमें डालें कि आपके साथ आपका palm ट्री सालों साल चलता रहे, क्योंकि यह पेरेनियल प्लांट है दोस्तों और ये आपके साथ सालों साल चलने वाला प्लांट है। तो आज की ये वीडियो बहुत खास होने वाली है दोस्तों, तो बिना स्किप किए हुए पूरी वीडियो को देखें ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। और यदि हमारा वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल वाली बटन होती है दोस्तों उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कि अपने एरिका पाम को किस तरह हेल्दी ग्रो करता रहे।
दोस्तों सबसे पहला जो काम करना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे प्लांट में इस तरह सूखे हुए लीव्स हैं, पत्ते हैं और कुछ येलोइश भी हो गए हैं। ये सब बहुत ज़्यादा पानी पड़ने से हो जाता है या फिर गलती से ज़्यादा धूप में अगर रह गया तो उससे हो जाता है। तो जो भी प्लांट में डैमेज लीव्स हैं उसको कट करके आपको कंप्लीट हटा देना है ताकि ये प्लांट भी खूबसूरत लगे और इसका इन्फेक्शन जो भी हो वो दूसरे लीव्स में ना लगे। तो इस तरह एकदम जड़ों के पास से ही कोशिश कीजिएगा हटाने के लिए। जो भी इस तरह सूखे हुए स्टेम में लीव्स चिपके हुए रहते हैं फ्रेंड्स, इस सबको आपको कट करके हटा देना है। और सारे जो भी येलोइश लीव्स हैं उसको भी इसमें ज़रा सा भी मोह नहीं कीजिएगा, फिर और नहीं अच्छे से ग्रो होगा। टोटल आपको हटा देना है, ये बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे जो भी लीव्स हमारे डैमेज थे सबको कट करके हटा दिया मैंने। और अब जो नेक्स्ट काम करना है फ्रेंड्स वो है हर एक गमले की गुड़ाई करना। इस तरह आपको हल्की हल्की हाथों से गुड़ाई कर देनी है और ऊपर का टॉप सॉइल है जो एक से डेढ़ इंची आपको निकाल देना है। इस तरह आप इसको निकाल दीजिए।
सारे गमले में जो भी है आपका एक से डेढ़ इंची इस तरह आपको निकाल देना है। मैं सारे को गुड़ाई कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसी तरह थोड़ा थोड़ा अपने गमले के हिसाब से आपको गुड़ाई कर लेनी है। गुड़ाई करके और मिट्टी को निकाल लेना है, जो भी सॉइल मीडिया है इस तरह। इधर मेरा जो बड़ा वाला एरिका पाम था फ्रेंड्स, ये देखिए इसको भी मैंने निकाल लिया है, सारे मिट्टी मैंने निकाल लिए है, लगभग डेढ़ से दो इंची मिट्टी मैंने निकाला है। और ये देखिए सारे रूट्स आपको दिख रहे होंगे। और इसको मैं आधे घंटे से थोड़ा सा ऊपर भी हो गया है और इसको ऐसे ही निकाल के इस तरह रूट दिख रहा है, वैसे मैंने छोड़ दिया है। इधर देखिए ये जो है आपका बैम्बू पाम, इसमें भी मैंने सारे मिट्टी को निकाल लिए हैं, सारे नहीं, मेरा मतलब है कि डेढ़ से दो इंच तक इस तरह मैंने निकाल लिए हैं और रूट हल्का हल्का डिस्प्ले हो रहा है, दिख रहा है, जिसमें कोई चिंता की बात नहीं है। इस तरह हवा थोड़ा सा लग जाता है, एरेशन हो जाता है तो बहुत अच्छे से आपका प्लांट ग्रो होता है। इसी तरह आपको भी गुड़ाई करके कम से कम हाफ आवर या हाफ आवर से ज़्यादा, आधे घंटे से ज़्यादा आप छोड़ सकते हैं। बाद जो नेक्स्ट काम करना है फ्रेंड, वो सबसे इम्पोर्टेंट है, जो कि है fertilizer डालना। अब fertilizer में आप क्या-क्या डालेंगे, सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात है ये जानने वाली। तो सबसे पहले रूट के आसपास जो किनारे किनारे है, इस तरह आपको नीम खली डाल देना है। बड़ा प्लांटर है, अगर नौ इंच का है, जैसे कि ये मेरा नौ इंच का प्लांटर है, तो नौ इंच का दस इंच का प्लांटर है, तो आप एक मुट्ठी से ऐसे किनारे किनारे भर के नीम खली डाल सकते हैं। और बड़ा गमला है तो उससे ज़्यादा भी आप डाल सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा हो जाए या कम हो जाए तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। और इस तरह छोटा सा डब्बा है, इस तरह से देखिए मेरा ये पेंट का डब्बा है एक लीटर का, तो इस तरह छोटे-छोटे जैसे डब्बे होते हैं, ये है आपका पाँच इंच का जो पॉट है, उसमें आप दो च, एक चम्मच जो बड़, बड़े वाले चम्मच होते हैं खाने वाले, उससे एक चम्मच के अंदाज से, या फिर इस तरह ऐसे मैं ले रही हूँ, ऐसे छोटे-छोटे में डाल दे रही हूँ। तो नीम खली इस तरह आपको डाल देना है पाँच से छः इंच के पॉट में। तो सबसे पहले मैं नीम खली डाल दिया मैंने। अब मैं जो नेक्स्ट fertilizer लूँगी दोस्तों, इस तरह ये देखिए मैंने मिला के रखा है। और इस fertilizer में दोस्तों सबसे पहले मैंने लिया है काउडंग कंपोस्ट। और इस तरह काउडंग कंपोस्ट आपको ले लेना है, क्योंकि अभी ठंडी आने वाली है, तो ये हमारे पौधे को, उसके रूट को थोड़ा सा गर्माइश देगा और बहुत अच्छा न्यूट्रिशन भी देगा। और जो नाइट्रोजन रिच होता है ये fertilizer, तो इसलिए हमारे पौधे को ग्रोथ भी बहुत अच्छा देगा और एकदम लीफ जो होते हैं सारे एकदम ग्रीन ग्रीन हरे भरे हो जाएंगे। और दूसरा fertilizer मैंने लिया है अपना होममेड कंपोस्ट।
और साथ में मैंने लिया है अपना लीफ कंपोस्ट। ये तीन कंपोस्ट मैंने एक साथ मिला दिया है। अगर आपके पास काउडंग कंपोस्ट नहीं है फ्रेंड्स तो आप उसकी जगह वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं। लेकिन मैं जैसा कि हमेशा बताती हूँ अपने वीडियो में कि मैं जनरली अपने घरों से ही बने हुए fertilizer का यूज करती हूँ, तो मेरा मेन होममेड कंपोस्ट होता है फ्रेंड्स, और नॉर्मल अपना काउडंग कंपोस्ट और लीफ मोड कंपोस्ट। तो इस तरह सबको मिला के बस आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, प्लांट के हिसाब से आपको एक एक मुट्ठी भर के डाल देना है। जैसे कि छः इंच का पॉट है आपका, पाँच इंच का पॉट है, तो इस तरह एक से डेढ़ मुट्ठी डाल दिया है। और उसके बाद जो काम करना है आपको, आपके प्लांटर में जो soil media, normal soil media होता है फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया है पहले भी अपने वीडियो में कि किस तरह सॉइल मीडिया बनाना है आपको किसी भी प्लांट के लिए, तो इस तरह बना के नॉर्मल मैं रखी रहती हूँ, उसको ऊपर से आपको कवर कर देना है, एक से डेढ़ इंची जैसा कवर कर देना है। जिस तरह मैंने गुड़ाई किया पहले उतना मिट्टी मैंने निकाल दिया, अब फिर न्यू मिट्टी इसमें मैं ऊपर से कवर कर रही हूँ fertilizer डालने के बाद। तो इस तरह आपको भी करना है। और मैं अब सारे प्लांटर में मैं इस fertilizer को इस तरह डालूंगी और ऊपर से सॉइल मीडिया से कवर कर दूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये नौ इंच का मेरा प्लांटर है, इसमें मैं लगभग तीन मुट्ठी के हिसाब से ऐसे डाल दूंगी। आपको किनारे किनारे डाल देना है। इधर इस तरह मेरा बैम्बू पाम है फ्रेंड्स, इसको भी मैंने fertilizer डाल दिया है और इसको भी फिर मैं इस तरह सॉइल मीडिया से कवर कर दूंगी हल्की हल्की। ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा पॉट खाली भी रखना चाहिए ताकि जो पानी हम लोग डालें अच्छे से ये प्लांट मेरा सक कर सके। कम से कम आधे इंच तो खाली रहना ही चाहिए। तो इस तरह मैं इसमें ऊपर से सॉइल मीडिया को कवर कर दी हूँ। अब इस तरह जो छोटे छोटे प्लांटर है उसमें भी मैं सारे में डाल दूँगी फ्रेंड्स, फिर मैं आपसे मिलती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे fertilizer डालने के बाद ऊपर से नॉर्मल गार्डन सॉइल से कवर कर दिया है। इस तरह आपको भी कवर कर लेना है। अगर नया सॉइल मीडिया आप नहीं है अवेलेबल या आप नहीं डालना चाहते तो जो इससे मैंने मिट्टी गुड़ाई की थी इसी तरह आप प्लांटर से जो निकालते हैं सेम सॉइल मीडिया को आप ऊपर से कवर अप कर सकते हैं। और एक ख़ास टिप्स देना चाहूँगी फ्रेंड्स fertilizer के बारे में, वो है लीफ कंपोस्ट। अभी के समय जब ठंडा आने वाला है और बारिश के बाद खास करके ये जो पूरे ठंडी टेम्परेचर डाउन हो जाता है, उस समय पाम आपका dormancy पीरियड में चला जाता है, ज़्यादा न्यू ग्रोथ नहीं करता है फ्रेंड्स। तो उस dormancy पीरियड को नॉर्मल करने के लिए, इसके रूट को नॉर्मल टेम्परेचर देने के लिए आप लीफ मोड मिलाएंगे तो बहुत ही अच्छा होगा, इसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और आपको बहुत ज़्यादा अगर winter है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर डाउन है, तो उस समय भी आपके प्लांट को बहुत अच्छे से टेम्परेचर को मेंटेन करेगा इसके रूट को। तो रूट अच्छा रहेगा फ्रेंड्स, तो आपका प्लांट भी dormancy पीरियड में भी बहुत अच्छे से हरा भरा ग्रो करता रहेगा।
तो ये है फ्रेंड्स मेरा fertilizer का खास टिप्स कि आप winter से पहले अपने पाम में आप जो लीफ कंपोस्ट होता है वो मिलाएँगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इसको रूट को मतलब वार्म टेम्परेचर देता रहेगा और बहुत अच्छे से आपका प्लांट ग्रो करता रहेगा, एकदम से हरा भरा रहेगा। dormancy का जरा सा भी इस पर असर बिल्कुल नहीं पड़ेगा। इस तरह आप fertilizer ऐड करेंगे तो बहुत अच्छा आपका प्लांट ठंडी में भी ग्रो करता रहेगा। और ये fertilizer डालने के बाद फ्रेंड्स आपको नेक्स्ट fertilizer आपको फरवरी में यानी स्प्रिंग सीजन में इसमें ऐड करना है। इस बीच आपको कोई भी fertilizer सॉलिड में नहीं डालना है। नॉर्मल आप जो लिक्विड fertilizer दूसरे प्लांट के लिए आप बनाते हैं तो उससे आप इसमें डाल सकते हैं, वरना सॉलिड fertilizer और अभी कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है फरवरी से पहले तक। तो इस तरह मैंने fertilizer की बात कर ली फ्रेंड्स। अब बात कर लेते हैं पानी की, कि पानी इसमें किस तरह ख्याल रखना है ठंडी में। तो अभी जब मैंने fertilizer डाला है फ्रेंड्स, तो अभी आपको भर के पूरा पानी डाल देना है गमले में। लेकिन नेक्स्ट जब पानी डालना है फ्रेंड्स तो उसी समय पानी डालिएगा जब ऊपर का आपका टॉप सॉइल जो है हल्का सा सूख जाए, मतलब वन इंच तक सूखा रहे। आप फील करेंगे उंगली डाल के तो ही आप दोबारा इसमें पानी ऐड कीजिएगा, वरना अभी पानी जल्दी जल्दी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। ठंडी में बहुत कम पानी इसमें यूज किया जाता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप एकदम से सुखा दें, थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा इसको, तब ये प्लांट आपके साथ बहुत अच्छे से चलेगा। और मैंने पहले ही बताया है इंडोर प्लांट है तो सनलाइट की बात कर लें फ्रेंड्स, तो सनलाइट आपको नहीं देना है। हल्का सा छन के अगर ब्राइट सनलाइट आती है तो बहुत अच्छा पौधा का ग्रोथ आपका होते ही रहेगा। अभी बारिश के दिन थी दोस्तों, तो बारिश में मैंने अपने पाम को बाहर निकाल दिया था और इसी वजह से बीच-बीच में कहीं-कहीं ये धूप थोड़ा सा ज़्यादा लग गया है। तो आप देख रहे हैं टिप पे ये काले-काले ब्राउन ब्राउन इस तरह हो गए हैं। तो आपको बचाना है, ये गलती नहीं करना है कि धूप में छोड़ दीजिए। तो इस तरह आप ख्याल रखेंगे तो बहुत अच्छा ग्रो करेगा। इसको एकदम डायरेक्ट सनलाइट में बिल्कुल मत रखिएगा, तो ये पौधा बहुत अच्छा चलते रहेगा। अब बात करते हैं दोस्तों पेस्ट अटैक की। तो बहुत ज़्यादा इसमें पेस्ट तो अटैक नहीं होता है दोस्तों, लेकिन कभी-कभी आपको स्केल दिखने को मिल जाएगा इसके ऐसे स्टेम पे या फिर पत्तों के पीछे इस तरह आपको हल्की सी दिख जाएगी। तो इसको कैसे हटाना है दोस्तों, इस पे भी मैंने डिटेल्स वीडियो बनाया है, तो मैं लिंक डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप देख सकते हैं कि कैसे मैंने अपने पाम में लगे हुए स्केल को निकाला है। तो इस तरह आपको साफ कर देना है और नीम ऑयल का स्प्रे आपको पंद्रह दिन में एक बार ज़रूर करना है फ्रेंड्स, बहुत अच्छा हरा भरा आपका प्लांट बना रहेगा। तो आज के लिए इतनी ही जानकारी थी दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्लांट के साथ। तब तक आप भी यूं ही खूबसूरत, अ, पाम को लगाते रहिए और अपने घरों को सुंदर बनाते रहिए। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। नमस्कार।